दोस्तों, ये वीडियो आप में से तो बहुत से लोगों ने देखी ही होगी और जिन्होंने नहीं देखी है तो मैं आपको बता दूँ कि ये वीडियो कर्नाटक के कलबुर्गी इलाके का है और ये वीडियो इंटरनेट पर अभी जमकर वायरल हो रहा है। मैं आपको बता दूँ कि ये वीडियो ola electric के शोरूम का है और वीडियो में आप साफ देख सकते हैं कि शोरूम से कितनी भारी भरकम मात्रा में काला धुआँ निकल रहा है, जिससे कि पता चलता है शोरूम के अंदर आग लगी हुई है। और मैं आपको बता दूँ कि ये आग किसी दुर्घटना या हादसे से नहीं लगी है, बल्कि जानबूझकर लगाई गई है। जी हाँ, कर्नाटक के कलबुर्गी इलाके के एक छब्बीस वर्षीय शख्स नदीम ने ये आग लगाई है और बताया जा रहा है कि नदीम ने एक महीने पहले ही brand new ola electric scooter ख़रीदा था और स्कूटर लेने के चार पाँच दिन बाद ही उसमें प्रॉब्लम्स आना स्टार्ट हो गई। बार बार सर्विस सेंटर ले जाने और वहाँ समस्या का सही और समय पर समाधान ना मिलने से नदीम बहुत परेशान हो गया और उसने गुस्से में आकर शोरूम के अंदर ही अपनी ही स्कूटर पे पेट्रोल डालकर आग लगा दी और इस आग में लगभग ब्रांड न्यू छः स्कूटर्स जलकर राख हो गए। साथ ही साथ वहाँ का कंप्यूटर सिस्टम भी जलकर राख हो गया और बताया जा रहा है कि लगभग आठ लाख का कुल नुकसान हुआ है ola electric के इस शोरूम में। फ़िलहाल पुलिस ने नदीम को अभी के लिए हिरासत में ले लिया है और आगे की कार्रवाई भी उस पर चलेगी। तो दोस्तों, इस वीडियो पर मैं ये बोलना चाहूँगा कि आग लगाने वाले शख्स ने गलती तो करी ही है, आ, किसी भी इंसान को कानून अपने हाथ में लेने का अधिकार नहीं है, लेकिन उस शख्स द्वारा आग लगाने के पीछे कहीं ना कहीं ओला जो है वो खुद ही जिम्मेदार है, क्योंकि कोई इंसान कब तक बर्दाश्त कर सकता है। खून पसीने से कमाए डेढ़ लाख रुपए से स्कूटर ख़रीदने के बाद अगर उसे हर दूसरे दिन सर्विस सेंटर के चक्कर काटने पड़े तो आदमी ऐसे में गुस्से से बेकाबू हो जाता है। और अगर ओला की स्कूटर में इतनी ख़राबी ना आए और ओला की सर्विस अच्छी हो तो ऐसी खबरें कभी भी हमें सुनने को नहीं मिलेंगी। अब ऐसा भी नहीं है कि ओला की सारी ही स्कूटर्स में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं, बहुत सी स्कूटर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है, वहीं कुछ स्कूटर्स में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं। मैं भी पिछले डेढ़ साल से ओला स्कूटर जो है वो यूज़ कर रहा हूँ और मेरी स्कूटर में कुछ खास प्रॉब्लम्स नहीं आई हैं अभी तक, लेकिन बहुत सी स्कूटर में बहुत प्रॉब्लम आ रही हैं। इसी वजह से ओला को हर महीने अस्सी हज़ार कंप्लेंट्स आती हैं और ओला के पास फ़िलहाल इतने ज़्यादा सर्विस सेंटर और इतने ज़्यादा वर्कर्स नहीं हैं कि इन सारी प्रॉब्लम्स का वो सल्यूशन टाइम पर कर सकें। इसी वजह से कस्टमर जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। ओला को अभी अपनी स्कूटर और अपनी सर्विस पर बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है, मुझे ऐसा लगता है। और तो आप अगर ola electric scooter लेने की सोच रहे हैं तो ज़रा सोच समझ कर लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि आपको आपको भी ऐसे ही सर्विस सेंटर के चक्कर काटने पड़ जाएं या फिर नहीं भी मेरी तरह। वो आपकी किस्मत पर डिपेंड करता है कि आपकी स्कूटर की मतलब आपकी स्कूटर में प्रॉब्लम्स आती हैं या नहीं, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया कुछ स्कूटर्स में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो कुछ बहुत ही ज़्यादा अच्छी चल भी रही हैं। और तो अगर आप स्कूटर लेना चाहते हैं तो ये दुआ करके लीजिए कि आपकी स्कूटर्स में मतलब आपकी स्कूटर में कोई प्रॉब्लम्स ना ही आएँ तो अच्छा है। बाकी तो ये स्कूटर एक सॉफ्टवेयर बेस्ड स्कूटर है तो थोड़ा बहुत इसमें हैंग हो जाना, डिस्प्ले हैंग हो जाना, एक दो बग्स हैं इसमें, तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं है इसकी। वो तो आप रिबूट कर नॉर्मल रिबूट करने से वो सब कुछ सही हो जाता है एक ही बार में, तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आ, बाकी आप लेना चाहते हैं या नहीं आप रिसर्च कर लीजिए, उसके बाद ही डिसाइड करिए। और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें। चैनल पे अभी नए हैं, पहली बार देख रहे हैं हमारी वीडियो और चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक ले नमस्कार।